हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? लेटेस्ट ट्विस्ट के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब करें। इमली, आर्यन इमली के अफेयर को फ्रेम करने के लिए मालिनी का नया नाटक। आदित्य और मालिनी की शादी हो जाती है, लेकिन सब कुछ मालिनी के पक्ष में नहीं होता। इस प्रकार अनु एक नई योजना के साथ आती है, जिसमें मालिनी से इमली को घर आमंत्रित करने और उसे दिखाने के लिए कहा जाता है कि वह आदित्य से कितनी खुश है। जबकि मालिनी उससे सहमत हो जाती है, वह इस प्रकार आर्यन और इमली को तस्वीरें चुनने के लिए घर आमंत्रित करती है और वहां वह उन्हें 50 लाख का भुगतान करती है। आर्यन ने इमली को इसे काम के रूप में लेने के लिए कहा, लेकिन ऐसा लगता है कि मालिनी का नया नाटक एक बार फिर इमली के आत्मविश्वास को हिला देगा। एक तंग जगह में इमली मालिनी आदित्य को खाना खिलाती है जब वह भी बदले में उसे अपने साथ खाने के लिए कहता है। जैसा कि मालिनी ने आदित्य के साथ अपने पूर्ण प्रेमपूर्ण संबंध को दिखाया, इमली को बहुत बुरा लगता है और वह हरी मिर्च खाने लगती है। और यहाँ मालिनी का यह नया नाटक आर्यन और इमली के प्रेम प्रसंग को फ्रेम करता है, जब आर्यन उसे रोकने के लिए इमली का हाथ पकड़ लेता है, जबकि आदित्य उसे गलत समझ लेता है। क्या आदित्य कभी इमली को समझ पाएगा? देखते हैं आगे क्या होगा और शो में आगे क्या क्या बड़े Twist & Turns आने वाले हैं।